Hey guys, I hope you all are well and safe. Dosto, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं oil painting brushes के बारे में। कौन सी brushes दोस्तों आपको oil painting के लिए यूज़ करनी चाहिए वो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए without a further ado let's move on to the point और बात करते हैं oil painting brushes के बारे में। दोस्तों brushes मेनली दो तरह की आती हैं, एक होग हेयर में और एक Synthetic hair में। एक नेचुरल हेयर्स में भी आती हैं दोस्तों, बट वो काफ़ी कॉस्टली होती हैं तो उनको हम लोग अवॉइड करेंगे अभी के लिए। उसके बाद brushes एक तो लॉन्ग हैंडल में मिलती हैं और एक हमें शॉर्ट हैंडल में मिलती हैं, तो वो भी दोस्तों क्या यूज़ रहता है उसका, वो भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। प्लस जो लॉन्ग हैंडल की brushes होती हैं दोस्तों, वो आप जब काम करते हो तो वो आपको ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती हैं। तो लॉन्ग हैंडल की brushes आपको ज़्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं painting बना रहा हूँ तो मेरे पास आर्क ऑफ रोटेशन बहुत ज़्यादा है और जितना ज़्यादा दोस्तों लंबा हैंडल होता है Brush का, उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। You know आपका हाथ कांपता नहीं है। अगर छोटी Brush के साथ मैं विदाउट एनी सपोर्ट अगर इस तरीके से करूँगा तो वो दोस्तों हाथ में कंपन होती है, तो उसकी वजह से आप शॉर्ट हैंडल से ज़्यादा you know stability नहीं मिलती है। बट लॉन्ग हैंडल से दोस्तों आपको काफ़ी स्टेबिलिटी मिलती है और इसीलिए ज़्यादातर लोग लॉन्ग हैंडल brushes ही प्रेफर करते हैं और मैं भी आपको लॉन्ग हैंडल brushes ही प्रेफर करूँगा। बट शॉर्ट हैंडल brushes दोस्तों आपको यूज़ करनी चाहिए डिटेलिंग के वर्क के लिए। जब आप कोई डिटेलिंग का काम कर रहे हैं छोटा मोटा, you know जहाँ पे आप अपना कोई नीचे रख के कुछ ऑब्जेक्ट वहाँ पे आप पेंट कर सकते हैं, तो शॉर्ट हैंडल की brushes दोस्तों आपको डिटेलिंग के लिए यूज़ करनी चाहिए। दोस्तों अभी brushes जो है काफ़ी वैरायटी में आती हैं आजकल, बट जो मोस्ट बेसिक होती है वो होती है फ्लैट Brush और राउंड Brush. अभी इनके बाद दोस्तों एक और जो मेन आती है वो होती है फिलबर्ट। ये क्या होती है कि फ्लैट Brush होती है बट इसका जो आगे का पार्ट है, आगे का पोर्शन है वो राउंड होता है। तो ये दोस्तों बहुत ही मल्टीपर्पज़ Brush है और ये आपको राउंड Brush और फ्लैट Brush दोनों का काम दे देती है। और भी दोस्तों अतरंगी अलग अलग टाइप की brushes आ गई हैं, जैसे कि एंगुलर Brush है और डैगर Brush है। अभी जैसे कि यहाँ पर ये देखिए एग बर्ट इस Brush को बोलते हैं, लंबा सा इसका है एग शेप में, तो इसलिए इसको एग बर्ट बोलते हैं। अभी इसी तरीके से दोस्तों बहुत सारी Brush है, बट आपको उन सभी की नीड नहीं है अभी अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं oil painting की। चलिए दोस्तों अभी देखते हैं कि Synthetic hair और hog hair brushes में मेन डिफरेंस क्या होता है, तो हम इनको अभी यूज़ करके देखते हैं। ये मैं थोड़ा कलर निकाल लेता हूँ यहाँ पे, ये मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है पहले से। और ये मेरे पास दोस्तों एक कैनवस का पीस है जिसको मैंने टोन किया हुआ है। अभी पहले देखते हैं कि जो होग हेयर की brushes है वो किस तरीके से काम करती है। आप देख सकते हैं कि पेंट को ना एकदम स्नैच करती है, एकदम पकड़ लेती है पेंट को।
और दोस्तों इसके जो मार्क हैं वो भी बहुत अच्छे से आते हैं, आप देख सकते हैं। मैं थोड़ा आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। आई होप कि आप देख पा रहे होगे इसमें किस तरीके से लाइंस आई हैं। तो ये दोस्तों Brush के स्ट्रोक्स भी इसके अंदर आते हैं, बट ज़्यादा एप्लीकेशन जब आपको करनी हो पेंट की तो ये बहुत अच्छी रहती है Brush. अभी राउंड Brush को देखते हैं किस तरीके से वो वर्क करती है। तो दोस्तों स्ट्रोक्स में आप अभी इसमें क्यों, क्योंकि ये थोड़ा डार्क पेंट है तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये लाइंस बिल्कुल विजिबल हैं स्ट्रोक्स। तो ये दोस्तों एक और फ़ायदा है कि आप इसमें डायरेक्शनल स्ट्रोक्स लगा के painting आप बना सकते हैं, वो बहुत अच्छी लगती है। तो ये हो गया। अभी दोस्तों देखते हैं कि सिंथेटिक brushes किस तरीके से यूज़ में आती हैं। तो अभी देखते हैं सिंथेटिक Brush किस तरीके से उसको हैंडल करती है। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें काफ़ी सॉफ्टनेस है, तो पेंट लग गया तो ये इतना ज़्यादा पेंट इस पर चढ़ता भी नहीं है Brush पे। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मूथ तो थोड़ी फिनिशिंग आती है, बट इस पर पेंट इतना ज़्यादा क्योंकि होल्ड नहीं करती है Brush Synthetic hairs, तो इतना ज़्यादा आप उसमें काम इससे नहीं कर पाते हैं स्पीड में। तो अभी राउंड Brush भी यूज़ करके देख लेते हैं, Synthetic hair है ये, सेम वही चीज़ कि इस पर पेंट इतना ज़्यादा लगता नहीं है, बट इसमें मार्क्स नहीं आते हैं। अगर आपको बिल्कुल स्मूथ फिनिशिंग चाहिए तो वो आप इससे ले सकते हैं। अभी दोस्तों मैं अगर मुझे अगर आपको बताना हो कि मेरा क्या कंक्लूजन रहेगा, तो दोस्तों आप मेनली जो आपको बेस काम करना है, जहाँ पे आपको बोल्ड स्ट्रोक्स चाहिए, तो उसके लिए आप hog hair brushes यूज़ कर सकते हैं। और जो आपको बिल्कुल डिटेलिंग वाला काम करना है, जहाँ पे आप चाहते हैं कि बिल्कुल फिनिशिंग नज़र आए, बिल्कुल स्मूथनेस हो, वहाँ पे आप Synthetic hair Brush यूज़ कर सकते हैं। और जो डिटेलिंग का काम होता है दोस्तों, उसके लिए आप इस तरीके की कोई भी एक छोटी Brush यूज़ कर सकते हैं। कोई भी एक Brush लीजिए और सिंपली जहाँ पे आपको डिटेलिंग का काम करना है वहाँ पे आप इससे आराम से काम कर सकते हैं। बट इसको आप वॉश अच्छे से कीजिएगा, मीन्स कि इसको क्लीन अच्छे से कीजिएगा। आप कभी भी दोस्तों अपने जो ऑयल पेंट से आप Brush कर रहे हैं, Brush यूज़ कर रहे हैं, उनको कभी भी सर्फ या फिर you know साबुन के पानी से उनको मत वॉश कीजिए, उनको अच्छे से टर्पेंटीन में ही क्लीन कीजिएगा। तो इससे आप देख सकते हैं कि आपको अच्छे से आप डिटेल्स इससे बना सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देख लिया कि किस तरीके से कौन सी Brush यूज़ करनी है, तो आपको सभी brushes की ज़रूरत नहीं है। अभी आपको मेनली mix Brush का सेट चाहिए जिसमें आपको पाँच छः सात Brush जो कि मेनली यूज़ होती हैं, जैसे कि फ्लैट Brush, राउंड Brush और फिलबर्ट, ये तीन Brush दोस्तों आपको चाहिए। और वो सिंथेटिक में भी आपका काम कर देंगे और hog hair में भी आपका काम कर देंगे, तो दोनों ही उसमें आपको यही Brush चाहिए। और आपको फ्लैट का पूरा सेट या फिर you know round brush का पूरा सेट लेने की अभी नीड नहीं है। अगर आपका बजट है तो आप ले सकते हैं। तो दोस्तों नो डाउट oil painting ki brushes बहुत कॉस्टली आती हैं। तो दोस्तों मैं अभी रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप ज़्यादा महंगी brushes के लिए जाएं, क्योंकि जब मैंने खुद स्टार्ट किया था तो मेरे पास भी पाँच दस रुपये वाली brushes ही थी। और जब मैं ऑयल पेंट लेके आया तो मैं ले आया, बट मेरे को पता नहीं था कुछ भी oil painting के बारे में या फिर किस तरीके से पेंट करते हैं, ना मुझे कैनवस के बारे में कुछ पता था। तो मैं ले आया पेंट और फिर मैंने किया तो Brush से मेरे से कुछ हुआ नहीं। <laughs> तो मैंने फिंगर के साथ ही दोस्तों पूरी painting बनाई थी, जो मैंने पहले जब मैंने स्टार्टिंग में कुछ पेंटिंग्स बनाई थी ऑयल पेंट की, और वो पेपर पर ही बनी थी। मुझे कोई मालूम नहीं था कि इसको पेपर पर नहीं यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, पेपर पे करें तो। तो दोस्तों वो मैंने पूरी फिंगर से ही बनाई थी। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके पास जो brushes अवेलेबल हैं आप उनसे भी काम कर सकते हैं, बट आप थोड़ा अगर अपने काम को एडवांस करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों आप mix Brush का एक सेट ले सकते हैं। और वो दोस्तों आपको कॉस्टली करे कॉस्ट करेगा अराउंड फाइव टू सिक्स हंड्रेड में आई गेस आपको मिल जाएगा। ज़्यादा उसके लिए दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। और अगर आपके पास दोस्तों ये brushes लॉन्ग हैंडल में ही लीजिएगा अगर आपको oil painting के लिए brushes लेनी है। बट और दोस्तों अगर आपके पास इस तरीके के छोटे हैंडल वाले brushes हैं जो कि ऑलमोस्ट होते हैं सभी के पास, अगर आप पहले से painting कर रहे हैं, मतलब आपने एक्रेलिक में या वाटर कलर में painting की है पहले, तो ये वाले brushes आपके पास होंगे, तो इनसे भी दोस्तों आप oil painting कर सकते हैं। मैंने उसके बाद इन्हीं से स्टार्ट किया था, फिंगर से करने के बाद जब मुझे थोड़ी समझ हुई तो मैंने इन्हीं से स्टार्ट किया था painting करना। तो आप इनसे भी painting कर सकते हैं। बट एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप painting करने के बाद उसको अच्छे से क्लीन कर लें। और Brush कैसे क्लीन करें oil painting की दोस्तों, उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, तो वो आप जाके देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में उसका दे दूंगा आपको। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो अपडेट ना मिस करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी painting. आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं oil painting मीडियम्स के बारे में।